हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर SUBCRIBE कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती हैं पूरे फैक्ट के साथ, और आपका खुद का चैनल है तो SUBCRIBE कर लीजिए। तो shampoo का इस्तेमाल तो आप बहुत ज़्यादा करते होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि shampoo में भी आजकल एक ऐसे केमिकल एजेंट पाए जा रहे हैं जिससे हमें Cancer हो सकता है। जी हाँ, कुछ ऐसा ही unilever के shampoo के साथ पाया गया है, जो है Dove और tresemme। tresemme और Dove का नाम तो आपने सुना ही होगा। ये जो अमेरिका में जो दोनों shampoo बेचते हैं, इसमें केमिकल एजेंट benzene पाया गया है, जिससे Cancer होता है, ल्यूकीमिया होता है, ब्लड Cancer होता है, ब्लड डिसऑर्डर होता है, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा जानलेवा है। और इसी के साथ साथ unilever ने दो तीन shampoo को और बैन किया है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये dry shampoo की कैटेगरी में आता है। लेकिन क्या है ये पूरा मामला, क्या होता है ये dry shampoo और क्या क्या हो सकता है इस चीज़ से, जानते हैं पूरी डिटेल के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बात करते हैं कि मामला क्या है। तो देखिए, unilever है, ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद यूके में शुरू हुई थी 1929 में, और आज के समय में ये दुनिया भर में जाना पहचाना नाम है। आपको unilever के प्रोडक्ट दुनिया में ज़्यादातर देशों में तो मिलेंगे ही मिलेंगे, और इसमें भारत भी शामिल है। और आपने भी कभी ना कभी तो unilever का कोई ना कोई प्रोडक्ट तो इस्तेमाल ज़रूर किया होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, प्रोडक्ट की बात करूँ तो मैं इसके कितने सारे प्रोडक्ट हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो unilever आजकल बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट बनाती है, चाहे वो रिन लिक्विड जेल हो, Garnier Fructis, C I F, Dove shampoo, Closeup, Lifebuoy, Vaseline, Breyers, बहुत सारी ऐसे जो है नाम है जो unilever के साथ जुड़े हुए हैं या unilever डायरेक्टली उसमें इन्वॉल्व है। नॉर सूपी नूडल्स, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो इसके product country to country depend भी करते हैं। अगर आपको क्या पता यहाँ पर कोई सा प्रोडक्ट मिल रहा है, शायद दूसरे देश में ना मिले वो, या फिर जो दूसरे देश में प्रोडक्ट मिल रहा है वो शायद यहाँ पर ना मिले, और ठीक ऐसा ही है यहाँ पर। और यहाँ पर मामला unilever का कुछ ज़्यादा ही गंभीर है, क्योंकि देखा जाए तो unilever के कुछ dry shampoo अमेरिका में बिकते हैं, उनमें से कुछ shampoo में ऐसा एलिमेंट पाया गया है जिससे Cancer होता है। आप देख सकते हैं unilever ने इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए Dove और tresemme नाम के shampoo को रिकॉल कर लिया है, यानी कि मार्केट से हटा दिया है। और ये न्यूज़ दुनिया भर में चर्चा का विषय बनी हुई है कि इन shampoo में ऐसा क्या है जिससे अमेरिका के मार्केट से इन्हें पूरी तरह से हटा दिया गया है। आप देख सकते हैं द हिंदू का आर्टिकल है, Unilever US recall Dove Tresemme aerosol dry shampoos over cancer risk, 26 अक्टूबर का ये आर्टिकल है। वैसे देखा जाए तो Dove नाम का dry shampoo अमेरिका में एरोसोल ब्रांड नेम के साथ बेचे जाते हैं, जो अमेरिका में काफ़ी बड़ा नाम है। और Dove के अलावा चार और ब्रांड के dry shampoo को भी मार्केट से हटा दिया गया है, जिसमें से नेक्सस है, सुआवे है, tresemme और टीगी नाम के dry shampoo शामिल है। और इनमें से हम Dove को तो जानते ही हैं और tresemme को भी जानते हैं, क्योंकि ये भारत में भी अवेलेबल है। लेकिन भारत में dry shampoo इसके अवेलेबल नहीं है। tresemme और Dove के वो वेट shampoo है जिससे हम बालों में लगाकर झाग वाग बनाते हैं और सिल्की वगैरह बना लेते हैं और बढ़िया कर लेते हैं।
मुझे नहीं पता कि ये इंडियन मार्केट में अवेलेबल है या नहीं, लेकिन जिस तरह से इन shampoo को रिकॉल किया गया है वो benzene नाम के एक केमिकल है जिससे cancer होता है, उसकी वजह से रिकॉल किया गया है। अब वैसे देखा जाए तो unilever द्वारा खुद ही रिकॉल किया गया है। अगर वहाँ का फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन इसे हटाने का ऑर्डर देता तो शायद unilever पर बहुत ही बड़ा तगड़ा जुर्माना लगाया जा सकता था। तो इस जुर्माने के डर से unilever ने अपने प्रोडक्ट को मार्केट से खुद ही हटा दिया है ताकि जुर्माने से बचा जा सके। लेकिन सवाल यह आता है कि ये benzene नाम का केमिकल क्या होता है। तो देखिए, जो भी हमारे पर्सनल केयर के प्रोडक्ट हैं और जो कैन में आते हैं उनमें स्प्रे बनाने के लिए एक प्रोपेलेंट का इस्तेमाल किया जाता है। आपने देखा होगा कि कैन में कुछ प्रोडक्ट आते हैं, जैसे कि अगर आपने सैलून में फॉर्म से शेव की होगी तो वो शेविंग क्रीम को शेविंग फॉर्म बनाने के लिए एक प्रोपेलेंट का इस्तेमाल किया जाता है। अब उस शेविंग फॉर्म में किस प्रोपेलेंट का इस्तेमाल किया जाता है ये तो नहीं पता, लेकिन dry shampoo में इस benzene नाम के केमिकल का इस्तेमाल स्प्रे मारने के लिए किया जाता है। unilever ने इस मामले में बताया है कि benzene एक कार्सिनोजेन है, यानी कि एक ऐसा तत्व है जिससे इंसानों में cancer होता है और benzene का हमें कई तरह से एक्सपोजर हो सकता है, जैसे कि सांस के ज़रिए अंदर आना, ओरली, और हमारे स्किन में मौजूद रोम छिद्रों से भी benzene हमारे शरीर में आ सकता है, जिससे हमें कई तरह के cancer देखने को मिलते हैं, जैसे कि लुकीमिया जो एक तरह का cancer है जिसके इलाज के लिए कीमोथेरेपी की जाती है, और इसके अलावा ब्लड डिसऑर्डर और ब्लड cancer हो जाता है जो हमारे बोन मैरो में हो जाता है। वैसे देखा जाए तो benzene से हम लगभग रोज़ एक्सपोज होते हैं, क्योंकि जंगल की आग से भी निकलता है, सिगरेट बीड़ी के कश से निकलता है और हमारी गाड़ियों के धुएँ से benzene निकलता है। लेकिन देखा जाए तो एफडीए जो अमेरिका की क्वालिटी टेस्टिंग एजेंसी है, उसने ये कहा है कि ये जो प्रोडक्ट रिकॉल किए गए हैं उसमें अगर हम रोज़ इस्तेमाल करें तो जिस लेवल का benzene टेस्टिंग में मिला है उसमें ज़्यादा हेल्थ रिलेटेड कॉन्सिक्वेंसेस हमें देखने को शायद ही मिले, क्योंकि ये बहुत ही लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल है। लेकिन है तो है इसके अंदर, अब शायद एक सीमित मात्रा में है, क्योंकि benzene तो पाया जाता ही भले ही कम मात्रा में, लेकिन ये एक cancer ज़रूर कर देता है। जो प्रोडक्ट रिकॉल किया गया है वो पिछले साल यानी कि अक्टूबर 2021 से पहले बने हुए प्रोडक्ट को ही रिकॉल किया गया है, इसके बाद के नहीं। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ unilever ने इस तरह के प्रोडक्ट को रिकॉल किया है, बल्कि पिछले 18 महीने में कई सारे दूसरे सिमिलर प्रोडक्ट को भी रिकॉल किया गया है, जैसे कि जॉनसन एंड जॉनसन का न्यूट्रोजेना और एजवेल का बनाना बोट और जर्मनी की कंपनी बीसरडॉर्फ का कॉपर टोन। ये प्रोडक्ट भी पिछले 18 महीनों में रिकॉल किए गए हैं। और ऐसा नहीं है कि dry shampoo में ऐसा पहली बार हो रहा है कि इसे रिकॉल किया जा रहा है, बल्कि बल्कि प्रॉक्टर एंड गैम्बल का पैंटीन और हर्बल एसेंस नाम के dry shampoo को भी पीएनजी ने रिकॉल किया था और इसमें से कंटेमिनेटेड benzene पाया गया था जिससे cancer होता है। लेकिन हम बार बार dry shampoo का नाम तो हम ले रहे हैं, लेकिन ये dry shampoo क्या है, क्या चीज़ है ये dry shampoo? तो बात करते हैं कि dry shampoo क्या होते हैं। तो देखिए, dry shampoo स्प्रे फॉर्म में होते हैं जो एक मेटालिक कैन में भरा जाता है और इसे जब बालों पर मारा जाता है तो बालों की जो चिपचिपाहट होती है ना वो निकल जाती है। और ये पाउडर फॉर्म में होता है, कैन के अंदर भरा हुआ, जो मेटेलिक कैन में भरा जाता है। तो इसे स्प्रे बनाने के लिए इसमें एक प्रोपेलेंट का इस्तेमाल किया जाता है और इसी प्रोपेलेंट में ही benzene पाया गया है। और dry shampoo कभी-कभी कॉर्न स्टार्च और राइस स्टार्च पर भी बेस्ड होते हैं। और आप देख सकते हैं कि ये है dry shampoo जिसमें benzene नाम का केमिकल एजेंट पाया गया है जो cancer पैदा करता है। वैसे देखा जाए तो ये नॉर्मल shampoo से अलग होते हैं और अक्सर ये dry shampoo का इस्तेमाल सैलून या नाई करते हैं, लेकिन अगर आप करते हो तो मत करो इसका इस्तेमाल। थोड़ा सा पानी खर्च करके नॉर्मल वाला shampoo इस्तेमाल कर लो, शायद थोड़ा पानी खर्च करके आप cancer जैसे जानलेवा बीमारी से भी बच जाओ।
आप मेरे Instagram पर भी जुड़ सकते हो। आप सिंपली जाइए Instagram में और सर्च कीजिए I_ImranSiddiqui और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर भी सेम ही यूज़र नेम है I_ImranSiddiqui। तो दीजिए मुझे इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कीजिए। Thank you for watching, I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.